नमस्ते बच्चों, मैं Kritika Sharma, आपकी Hindi की अध्यापिका। अब तो आप मुझे पहचानने लगे होंगे। चलो, सबसे ज़रूरी बात ये कि आप अपना रोज का काम रोज कंप्लीट करिए, मतलब रोज खत्म करिए। अगर आप ऐसा नहीं करते हैं तो आपको ना तो वो काम समझ में आएगा और ना ही आप उसे टाइम पे खत्म कर पाएंगे। हमने मात्राएं स्टार्ट कर दी थी, ठीक है। तो अब हम आज जो पढ़ेंगे वो है आ की मात्रा। इससे पहले हमने अ की मात्रा के बारे में जाना था और उसमें हमने ये जाना था कि अ की कोई मात्रा हम नहीं लगाते हैं, हम अ को पूरा पूरा लिखते हैं। तो चलो, आ की मात्रा क्या होती है, कैसे लगती है, देखें।
आ की मात्रा। आ की मात्रा में हम एक डंडा बनाते हैं। डंडा मैंने आपको एक्शन में भी बताया था, आ से आम, और इस डंडे को हमेशा हम व्यंजन के बाद में बनाते हैं। व्यंजन का मतलब क से लेके ज्ञ तक, ठीक है। आप ये देख रहे हो गोला, ये गोला एक व्यंजन का है। तो हमेशा आ की मात्रा को आप उस व्यंजन के बाद में लगाएंगे, पहले नहीं लगाएंगे, हमेशा व्यंजन के बाद में। कैसे? जैसे क प्लस आ तो क्या बनेगा? का। आप जब उसे बोलेंगे तो उसके साथ आ जोड़ेंगे, का का। ख प्लस आ, खा खा। ग, ग के साथ आ जोड़ा, गा गा, ठीक है। तो इस तरह से आप हर व्यंजन के बाद में आ की मात्रा को लगाते हैं, पहले नहीं लगाते हैं। हमेशा आ की मात्रा हम बाद में लगाते हैं। अब देखिए, आ की जो मात्रा है उससे भी हम शब्द बनाते हैं और आ स्वर से भी शब्द बनाते हैं। मतलब कई शब्द ऐसे होते हैं जिनमें हम मात्रा नहीं लगा के आ को पूरा लिखते हैं, और कुछ शब्द ऐसे होते हैं जिसमें हम आ को नहीं लिख के उसकी मात्रा लगाते हैं। तो पहले हम उन शब्दों के बारे में जानते हैं जिनमें हम आ स्वर को पूरा लिखते हैं। कैसे? आ ग आग, आ म आम, फिर आ ठ आठ। अब इन सब में आप आ की कोई मात्रा नहीं लगा रहे, लेकिन आ को आप पूरा पूरा लिख रहे हो।
अब हम देखते हैं वो शब्द जिनमें हम आ नहीं लिख के उसकी मात्रा को लिखते हैं, मतलब उसकी मात्रा लगाते हैं। कौन से होते हैं वो शब्द? जैसे कि देखो, ख के साथ आ लगाया बना खा, ना, न के साथ आ लगाया बना ना, खाना। त के साथ आ लगाया ता, रा, र के साथ आ रा, तारा। फिर ग के साथ आ गा, ज, र, गाजर। त, ब, ला, तबला। तो जब भी आप व्यंजन के साथ आ को जोड़ रहे हो तो आप उसकी मात्रा साथ में जोड़ते हो। तो और जब मात्रा साथ में जोड़ते हो तो आप बोलते हो आ, आ, जैसे खा, ना, ता, रा, गा, ला। ठीक है। अब आपकी हिंदी गुंजन में आ की मात्रा के साथ एक पाठ है जिसका नाम है दावत। दावत, दावत। दावत का मतलब होता है डिनर या लंच, जो भी हम कर रहे हैं। किसी को बुलाते हैं घर पे खाना खाने के लिए तो उसे बोलते हैं दावत। चलो हम चैप्टर कुछ पढ़ लेते हैं। तारा और मानव आओ। तारा और मानव आओ। आज दावत खाओ। आज दावत खाओ। राजमा, राजमा चावल, चावल। राजमा चावल और रायता, रायता, रायता खाओ। पालक, पालक का साग, साग का मतलब सब्जी, साग, साग और सलाद खाओ। पालक का साग और सलाद खाओ। गाजर, गाजर का गरम गरम, गरम गरम हलवा, हलवा, हलवा खाओ।
वाह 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 वाह, शानदार शानदार, शानदार शानदार दावत। एक बार वापस मैं पढ़ देती हूँ। तारा और मानव आओ, आज दावत खाओ। राजमा चावल और रायता खाओ। पालक का साग और सलाद खाओ। गाजर का गरम गरम हलवा खाओ। वाह वाह, शानदार दावत। तो अब आप इसे पढ़ने की कोशिश करिएगा और जो भी आ की मात्रा के शब्द हैं उन्हें आ के साथ बोलिएगा, जैसे कि ता, रा, मा, ठीक है। तो आप जब तक पढ़ने की कोशिश नहीं करेंगे आपको समझ में नहीं आएगा। तो आपको इसे पढ़ने का अभ्यास ज़रूर करना है। Thank you.